हाई फ्रेंज वेलकम टू माई चैनल स्विट लिटल गार्डन ये देखिए आज हम बहुत ही खुब सूरत से प्लांट के बारे में जानकारी लेते हैं ये प्लांट जो है बहुत ही रेर होता है कॉमनली किसी भी नर्शरीज में नहीं मिलता तो इस तरीके से जो ये फ्लावर खिलता है बहुत ही खुब सूरत लगता है दोस्तों और ये जो प्लांट है ये एक हारडी पर्मनंट पेरेनियल प्लांट है एक बार लगा देंगे तो ये सालो साल आपके गारडन में चलता रहेगा तो ये जो प्लांट है इसमें तीन कलर में ये प्लांट आता है ये वहाँटी वो ये होती है से यह देखिएहगा यह वाइट मसलर यह वाइट मतलब यह वाइट यह पिंक इष कलर और यह थोड़ासा जोभी लेवेंडर कलर के या फिर डार्क स्टिक निकलती है और स्टिक के बाद इसमें ये देखी इस तरीके से फ्लावर जब भी शुरू शुरू में फ्लावर खिलते हैं उनका कलर बहुत ही डार्क और साइज में बड़े होते हैं और जब भी ये फ्लार स्थोड़े से मुर्जाने लगते हैं तो इस तरीके से थोड Flaurs भी बन जाते हैं पॉलिनेशन भी होता है और Flaurs भी जो है इसमें the seeds बना लेते हैं यह देखियेक दोस्तों कितना खूबसूरत हैं Flaurs और इसके Seeds जो है कभी कभार बनते हैं इसलिए इसे कटिंग से ग्रो करना इसी रहता है इसकी जो है चोटी से छोटी कटिंग मतलब टोरेनिया की तरह चोटी की छोटी कटिंग भी चल जाती है जब भी इसमें सीड बनते हैं फ्लावर फेड हो जाने के बाद तो वो पॉपी के फ्लावर जेसरेते हैं बिल्कुल उसी तरह छोटे-छोटे और वाइट कलर में होते हैं उससे भी असलिए से अच्छा होता है यह देखे दोस्तों यह सब गूब शूरत लगता है और बहुत यह इस ली कटिंग से घुर भी हो जाता है तो लोग, जानते हैं इस प्लांट के बारे में और कुछ बाते तो इस प्लांट को जो है आप पाट नियरली अगर चोटा है प्लांट तो छे इंच का दीजिएगा और बड़ा है तो आप इसे दस इंच तक का भी गमला दे सकते हैं कई बार जो है नर्सरीज में बहुत बहुत बड़े प्लांट भी मिलते हैं तब आप उसे बारा इंच के गमले में भी लगा सकते हैं दोस्तों ये देखिए कटिंग से ग्रो किये ग माला लेते हैं तो वह तनी अच्छी तरीके से गुर्वा नहीं कर पाएगा यह जो प्लांट है मेरा पिछले साल का फिलान ता बहुत ही हेल्ली था इसलिए शुद्ष अच्छी हो रही है और इसकी व्यट नहीं है नहीं हो रहा है और cima लालगा प्लांट है किसी भी टाइप की मिट्टी में चल जाता है इसे अगर आप थोड़ा सा कमपोस दे देंगे तो यह और भी बुशी बनकर ज्यादा फ्लावरिंग कर जाता है इसको जो है आप फुल सन में रखिएगा स्रिफ समर में ही इसको जो है आप शेडी एरिया में तो इस पर ज्यादा डिसीज गिरने का जो है डर रहता है लेकिन फिर भी दोस्तों इस पर जो है मिली बग्स या फिर स्पाइडर माइट्स और फॉंगि साइड का बहुत अटेक हो जाता है दोस्तों तो उसलिए जो है आप इस पर हर हमेश्य एवरिज सेवन डेज में इस और आप स्प्रे करते रहेगा ताकि यह आपका प्लांट हेल्दी रहेगा यह प्लांट दिखने में इतनी खूबसूरत भी दिखता है फ्लावरिंग भी ज्यादा करता है लेकिन इसका एक जो ड्रॉबैक है दोस्तों इसमें डिसीज बहुत लगते है बस सेवन डेज में ए इस प्लांट के बारे में तो यह जो एंजिलियोनी का प्लांट है बहुत ही अच्छा दिखता है और इस प्लांट को जो है दोस्तों एंजिलियोनीया कहा जाता है कई लोग जो है दोस्तों इसको लेवेंडर का प्लांट कहकर भी सेल करते हैं दोस्तों लेकिन यह प्लांट लेवेंडर नहीं है यह एंजिलियोनिया का प्लांट है और बहुत ही खुब सुरे दिखता है दोस्तों तैंक यू